Good morning all of you. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि मेरे सारे फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे, सेफ होंगे, सेहतमंद होंगे और अपना बहुत सारा ध्यान भी रख रहे होंगे। हम सब भी यहाँ बहुत अच्छे हैं। मैं आज आपके साथ ये मेरे पास ये ड्राई मटर है, इसको मैंने पूरे रात के लिए ओवरनाइट इसको सोक किया था। अभी मैंने इसे अच्छे से वॉश कर लिया है। चलिए इसका छोला प्रिपेयर करते हैं। कुकर मैंने रख दिया है। ये जब अच्छे से गर्म हो जाएगा हम इसमें अपना कुकिंग ऑयल डालेंगे। ये देखिए पैन अच्छे से गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें ऑयल डालती हूँ। ऑयल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा उसके बाद हम इसमें बे लीफ, रेड चिली, जीरा और पेपरकॉर्न, काली मिर्च के दाने, ये इसके अंदर डालेंगे। ये जब अच्छे से क्रैकल हो जाएगा तब हम इसमें अपना अनियन डालेंगे। ये अच्छे से क्रैकल हो गया। अब इसमें हम बारीक कटा हुआ दो प्याज इसके अंदर डालेंगे और इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। जब तक हमारा प्याज फ्राई हो रहा है तब तक हम सूखे मसाले देख जो चाहिए हम एक बाउल में ले लेते हैं। कोरिएंडर पाउडर, रेड चिली पाउडर, जितना अगेन आप जितना तीखा खाना पसंद करते हो उस हिसाब से आप रेड चिली डालिएगा। उसके बाद मैं थोड़ा छोला मसाला ये भी इसी में ऐड करूंगी। ये होममेड मीट मसाला ये वन टेबल स्पून, थोड़ा सा आमचूर पाउडर, कसूरी मेथी, टर्मरिक हल्दी पाउडर, सॉल्ट टू टेस्ट। इन सारे मसाले में हम थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको साइड में रख देते हैं। अगर आपको अपना छोले का कलर ब्लैकिश चाहिए, मतलब अच्छा चाहिए, तो ये आपके प्याज के भूनने के ऊपर डिपेंड करता है कि आप अनियन को कितना अच्छा भूनते हैं। जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तब हम इसमें जिंजर और गार्लिक का पेस्ट ऐड करेंगे। अब इस स्टेज पे हम अपना जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे और इसको भी हम अच्छे से फ्राई करेंगे। ये देखिए अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब हमने जो मसालों का मिक्सचर बनाया था वो इसमें हम ऐड करेंगे।
और अच्छे से कुक करेंगे इसको फाइव टू सेवन मिनट्स। देखिए हमारा मसाला अच्छे से फ्राई हो रहा है। अब इस स्टेज पे हम इसमें दो टमाटर बारीक कटा हुआ है ऐड करेंगे। टमाटर ऐड करने के बाद हमें तब तक कुक करना है जब तक कि टमाटर पूरी तरह से घुल ना जाए मसालों के साथ और तेल ऑयल ऊपर ना आ जाए, सेपरेट आउट ना हो जाए। ये देखिए हमारा मसाला कितने अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब मैं इसमें गर्म पानी ऐड करूँगी, फिर अपने छोले को इसमें डालेंगे। ये देखिए डाल दिया मैंने। अब अभी मैं इसे विसिल के लिए नहीं रखूँगी। एक ट्रिक है जो मैं आपके साथ शेयर करूँगी और आपका बिल्कुल मार्केट के जैसा बनेगा। पहले हम इसे एक बॉयल आने का वेट करेंगे। इसमें बॉयल आ चुका है। अब इस स्टेज पे हम इसमें चुटकी भर बेकिंग सोडा ऐड करेंगे और इसमें देखिए जो ये अभी रिएक्शन होगा, इससे हमारे छोलों का कलर आप देखिएगा जब वो बन करके रेडी होगा। अब हम इसमें विसिल लगाएँगे। लो फ्लेम पे हम चार से पाँच विसिल लगाएँगे। उसके बाद प्रेशर रिलीज होने के बाद हम अपने प्रेशर कुकर का ढक्कन खोलेंगे। हमारा मसाला फ्राई हो रहा है, तब तक मैं आपके साथ एक और झटपट बनने वाला क्विक रेसिपी शेयर करती हूँ। आलू फ्राई, जिसको बिहार झारखंड में ये बहुत पॉपुलर है, इसको आलू भुजिया भी बोलते हैं। देखिए इसको पहले कैसे कट करना है। इस तरह से पहले राउंडल्स निकालेंगे, राउंड राउंड। उसके बाद इनको बिल्कुल बारीक बारीक इस तरह से कट करना है। मीनवाइल हमारे सारे आलू भी कट चुके हैं। अब चलिए इसको कुक कर लेते हैं। हमने एक पैन रख दिया है। पैन जब अच्छे से गर्म हो जाएगा मैं इसमें मस्टर्ड ऑयल डालूँगी। हमारा गर्म हो चुका है, मैं इसमें मस्टर्ड ऑयल डालूँगी। मस्टर्ड ऑयल के गर्म होने पे इसमें बहुत बेसिक मसाला चाहिए होता है, हमें बहुत ज्यादा तामझाम नहीं है इसके अंदर। बस ग्रीन चिली, सॉल्ट और हल्दी पाउडर और एक पंचफोरन होता है।
पाँच फोरन है। बेसिकली इसमें पाँच होल स्पाइसेस का मिक्सचर होता है ये। इसमें है मेथी, सौंफ, कलौंजी, जीरा और मस्ट सरसों के दाने, मस्टर्ड सीड। इसको हम अपने ऑयल में ऐड करेंगे।
इसके बाद स्लिट किया हुआ ग्रीन चिली। अब जो हमने आलू कट किया था वो इसके अंदर ऐड करेंगे और इसको फ्राई करेंगे। टर्मरिक, हल्दी पाउडर और सॉल्ट टू टेस्ट।
बस, अब इसके अंदर कोई मसाला और कुछ नहीं जाएगा। बस हमें अब इसे क्रिस्प फ्राई करना है धीमी आंच पे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसको अच्छे से फ्राई करना है क्रिस्प। देखिए, अच्छे से फ्राई हो रहा है। अभी हमें और करना है। और इसको आप राइस दाल के साथ इंजॉय कर सकते हैं, गरम पराठा या पूड़ी किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। ये बहुत टेस्टी लगता है। देखिए ऑलमोस्ट डन है, पर दो चार मिनट अभी और फ्राई करेंगे। देखिए ये रेडी हो चुका।
उम्मीद करती हूँ कि ये रेसिपी आप सभी को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। और बहुत जल्द मैं आप सभी से मिलूँगी किसी नए इंटरेस्टिंग ब्लॉग के साथ। तब तक आप सभी अपना बहुत ध्यान रखें, सेफ रहें, खुशहाल रहें। So see you soon, take care, bye bye.